Hello friends and welcome to the exams made simple and we are back again with the Hindu complete newspaper analysis for 16th of May 2021 16 माई 2021 का the Hindu newspaper analysis देखेंगे शुरू करने से पहले आज के सवाल जिनके जवाब आपको देने है पहला सवाल है consider the following statement with respect to red-eared slider turtle तो red-eared slider turtle जिसके वाले में कल मैंने आपको बताया भी था आज पहला सवाल उसके regarding है देखें पहला सवाल जाडेल जिसा अन्व避 इस निवाजिफे आपको नृ तो भुद नर्थन डासीज़ उस्टी मैंनीาน जा के सवाले प्रुदी is of the given species below which of the following are protected under REM 2 फिस्ट इस ग्रीन तर्टल, फिस्ट इस हॉक्स बिल्ड तर्टल, थर्ड इस अलिव रिड्ली तर्टल, फिस्ट इस लेधर बैक तर्टल और फिफ्ट इस लॉगर है तर्टल आपको बताना है इन पांचों में से कौन से शेडिल वन फ़ाइल लाइल प्रोटेक्शन अट 1972 के बीमा बैंबू, फिस्ट इस्टेट में भीमा बैंबू या बीमा बैंबू का इस्तेमाल करके ऑक्सीजन पार्क का निर्मार किया गया है, औप्शन और विस्ट बंगॉल, बी केरला, सी तमिल नाडू और दी में खा लिया, इस आर थ्री कोशन फोर यू तो डिए, प्लीस स्टेटमेंट सही है, USA का है, Northern Mexico का नेटिव है, लेकिन invasive species है, कल हमने इसके बारे में डिसकस किया था कि गुजरात में हो गया आपका, और अभी नॉर्थ इस्टन स्टेट्स में, यह सा बहुत जादा परिशानी क्रियेट कर रहा है, ठीक है ना, उग्रतारा वाटर पार्क क इन में से कौन से टर्टल वराइटीज हैं, जो कि प्रोटेक्टर हैं इंडर दर वाइल लाइप प्रोटेशन आट अट आप नाइटीन स्टेट्टीट तो इंडिया के अंदर पांच ऐसी कोस्टल तर्टल हैं, यह उन्हीं पांचों टर्टल के नाम लिखे हैं और पांचो विल बी डी, 12345 वेशन नमर थी ऑक्सीजन पार्क उसिंग द भीमा बैंबु या भीमा बैंबु कौन से स्टेट में था तो उसका जो करेक्ट आंसर है वह है तमिल नाडू में, तो तमिल नाडू में भीमा या भीमा बैंबु जो है एक सुपीरियर क्लोन है, सेलेक्ट फ्र बाइ the conventional breeding method, इसमें breeding method का use करके इसको बनाया गया है, and it is one of the fastest growing plants, it grows one and a half feet per day, and under the tropical conditions, it grows one and a half feet per day, तो इसको लगा कर के क्या करेंगे, it will be used as a carbon sink to mitigate carbon dioxide emissions, इनको ये तमिल नाडू निविचिटी में डेवलप किया कहा है, so या द रहे के का भीमा बैंबु या भीमा बैंबु, ठ अब एक साइकलोन की नीज चल रही और आपको नाम पता होगा केरला को हिट कर चुका है साइकलोन टॉटे यहाद रखे का इसको टॉटे पड़ते हैं यहाँ पर लिखा भी हुआ है यहाँ पर इन्होंने लिखा है प्रनाउंच्ड एस अन दाट वैसे स्पलिंग में टॉटे लिखा हुआ है लेकिन यहाँ पर के जो है वो साइलेंट कर देते हैं और टॉटे एस टॉटे इस रेड आरेबियन सी में आया है केरला वाले पार्ट को हिट कर चुका है और अप्रॉक्सिमेटली गुजरात तक बेसिकली जाएगा इस दे मैप इस देर तक बेसिकली अब आयमडी के रिगार्डिंग बेसिक आपको पता ही है कि 1875 में बना था इक आपको आपको याद रखना है थाए अगे एक और यूज आपको बताना चाहता हूँ Jupiter IC Moon Explorer ये एक mission है JUS mission इसको बोलते है JUS mission Jupiter IC Moon Explorer mission JUS mission है किसका है European Space Agency का है याद रखे का JUS mission अगर आप से कोई पूचे JUS mission किसका है तो ये ये आपका European Space Agency का है and it is the Jupiter IC Moon Explorer ठीक है ना Jupiter IC Moon Explorer और इसका test अभी चल रहा है अभी भी construction phase बे है ये Jupiter IC Moon Explorer mission JUS mission है it is an interplanetary spacecraft developed by the European Space Agency and it is under the development phase and the main contractor of the mission is Airbus Defence and Space इसका जो में कॉंट्रेक्टर है वो है Airbus Defence and Space Jupiter related है ये अभी सी वात है Jupiter IC Mars IC Moon Explorer है तो JUS mission आप याद रखे का European Space Agency का mission है and किस इंटर-planetary mission है to the Jupiter I hope you will remember these facts चेकर ना Sunday का दिन है आगे मूफ करते हैं जादा news items में आपको Sunday के दिन load नहीं देना चाहता है लेकिन हाँ जो important news items आई है सिर्फ वो मैं जरूर बदाना चाहता हूं मैं चाहता है तो आज का news analysis skip भी कर सकता था बट वो सही नहीं है I think we should carry on with the analysis important चीज़ों तो पता ही होनी चाहिए Mars landing gives China's space program a leg up अब China ने क्या कर दिया है Mars में finally landing कर ली है and now they have became the third country to successfully land on the Mars Mars में land करने वाली third successful country बन चुकी after USA and Russia यहां देखो लिखा है China successfully landed a spacecraft on Mars for the first time on Saturday here is the timeline of the key movements अब क्या क्या key movements इसके पहले हुए अगर आप देखें तो October 2003 2003 में Shenzhou 5 Shenzhou 5 carries the first Chinese astronaut Yang Levy into the space है ना तो USSR याने Soviet Union और USA के बाद तीसरी country China उसमें भी थी जिसने की first Chinese astronaut को को ले कर के गहे थे स्पेस में Shenzhou 5 के अंतर गया 2003 में ठीक है ना देन एक lunar mission Chang E-1 गया था विस वस फिफ्थ कंट्री तु लाँच मून प्रोव चाइना फिफ्थ कंट्री थी थी जिसने की मून प्रोव स्टार्ट के था 2007 में ठीक है ना फिर इस पेस स्टेशन का एक नया वो पार्ट बना लें कि Tiangong 1 को लाँच किया था 2011 में इसके अलावा थोड़ी इंपॉर्टन चीज़े में बता हूँ 2019 पे आपाओ January 2019 पे आपाओ Chang E-4 Chang E-4 यहां पे लिगा ना January 2019 Chang E-4 जो था It was a lunar probe makes world's first landing on the far side of the moon Chang E-4 was the world's first to make a landing on the far side of the moon then July 2020 में launch of the first Mars mission जिसको Tianwen-1 बोलते Tianwen-1 was the first Mars mission जो भी land 1 उसको नाम है Tianwen-1 It carried a orbiter, lander and rover और April 29, 2021 में Long March 5 rocket carries Tianhe module into the space Tianhe module and the debris fell on the ocean Indian Ocean आपको यह भी पता होगा जो debris था उसका वो Indian Ocean में गिरा and इसके लावा अभी 15th May 2021 को Zhurong, the lander touches down the Mars Tianwen mission के अंदर जो lander था Zhurong, Zhurong नाम का lander था जुरॉंग, lander was there which touched down and China became the third country to complete the Mars landing after Soviet Union and the United States of America Zhurong याद रखना, Tianwen याद रखना Chang E-4 याद रखना जो मैंने अलग-अलग ये अलग से नाम बता है इनके नाम जरूर याद रखना, these are very important missions and China को थोड़ा space superiority provide करने का काम ये missions कर रहे है I hope you will remember these news items let's move ahead now आगे move करते हैं new approach combines biologics antibody drug conjugate तो यहाँ पर एक नही टेकनीक बनाई गई है protein antibody conjugate protein biologics, protein antibody conjugate technology अब ये बिमारियों को solve करने के लिए है जैसे cancer जैसी बिमारी है कर तो उसको ठीक करने के लिए है अब यहाँ पर दो term आपको आपने देखेंगे biologics term देखा और एक antibody conjugate term देखा तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं biologics की, क्या होता है biologics biologics का idea है कि एक defective protein है suppose आपके अदर एक defective protein है ठीक है ना, तो आप extra, जो protein defective है, वो protein extra मातरा में आप उसको supply कर दो for example, अगर आपकी body में insulin की कमी है, insulin की कमी है ना, जैसे diabetes के case में हो जाता है glucose बढ़ जाता है, insulin की कमी हो जाती है तो होता क्या है कि body में अलग से insulin इंटर किया जाता है, मलब injection लगा जाते है अगर आपने किसी diabetes patient को देखा हो तो उसके body में अगर insulin की कमी है तो insulin अलग से inject किया जाता है ठीक है ना, अब देखो ये क्या method हो गया, ये biologics का method हो गया मलब कि आपकी body के अंदर कोई protein कम था आपने externally उस protein को ही जादा मातरा में intake कर दिया, तो आपने उसकी कमी को पूरा कर लिया, ठीक है ना, कोई defective protein था आपने उसकी कमी को पूरा कर लिया था कि balance बना रहे, है ना, तो simple सी वादा this is the concept of biologics इसको कहते हैं biologics अब ये काम क्यों कर रहा है insulin की case में काम क्यों कर रहा है क्योंकि अभी तो केवल हमको एक protein डालना है, लेकिन suppose हमारी body के अंदर तो 20,000 से जादा protein है, उन में से कौन सा protein malfunction कर रहा है हर बार हमको पता नहीं रहेगा और ये भी नहीं पता रहेगा कि उसकी exact location कहां पर है, तो कहां पर inject करना है, तो कई बार ऐसा होता है कि we do not specifically know कि कि सेल के अंदर to detect a foreign substance inside the body antibodies तो वो substance है जो कि body produce करता है to detect a foreign substance inside the body, ये पता है ना, आपको antibodies develop होती है, to detect a foreign substance now antibodies हम develop कर सकते हैं to recognize anything that does not belong to our body कोई भी ऐसी चीज़ जो हमारी body को belong नहीं करता है, हम antibody develop करके उसको पता लगा सकते हैं, ठीक है ना अब cancer cells जो हो गए cancer cells भी वही है, cancer cells unnecessary है body के लिए और cancer cells को हमको detect करना है ठीक है ना, तो drug क्या होता है इसमें जैसे आपकी body, इसमें antibody conjugate में क्या होता है, कि drugs आप डालते हो और वो antibody response जवलप करता है regarding that disease, अब मालो protein के case में क्या है, कोई protein आपको वो करना है, तो आप protein का use कर सकते हो, antibody के साथ protein का use of antibody के साथ आप करोगे, तो यह targeted उसी protein के पास जाएगा, जहां पर की आपका issue है, जहां पर की आपको problem है, तो इसको बोलते drug molecule can में test होता, antibody तो यहां पर लिखा हुआ है, drug molecules को आप antibody पर test करोगे है ना, यह क्या करेगा, drug antibody conjugate बना लेगा, drug antibody conjugate बना लेगा, ठीक है ना अब मालो कोई ऐसी cell है, जहां पर cancer cell है, जैसे protein antibody conjugate आपने बना है, protein antibody conjugate बना है, बिल्कुल वहाँ जाकर कि आपके pancreatic cancer cells पर जाकर attack करेगा, मलब कि अगर आपने इस specific जो targeting के लिए protein का यूज़ कर लिया और antibody का mechanism यूज़ कर लिया, तो आपके जो biologics में कमी हो रही थी, वो कमी दूर हो जाएगी, so this is the basically basic idea behind the protein antibody conjugate, new skink species in the western khart western khart में एक नया skink species, आप देख सकते, यह पता निए क्या है यह skink बोलते हैं इसको and subdo leuceps neil girancis, इसका नाम है subdo leuceps neil girancis, ठीक ना this is a reptile and it has a slender body of about 7 cm sandy brown color है, skink की variety है, reptile के अंदर कता आते है subdo leuceps neil girancis, याद रखेगा and यह anai katti hills, जो है कोयमबटूर के, anai katti hills, कोयमबटूर वहाँ पे इनका पता लगाएगा है, ठीक ना, anai katti hills कोयमबटूर, याद रखेगा कहाँ पर है, anai katti hills कोयमबटूर, ठीक है न, तो that is a thing which is important यह भी याद रखना है और कोयमबटूर कहाँ पर है, अगर मैं आप से पूछू, तो कोयमबटूर आपका तमिल नाडू में लोकेटेट है ठीक है न, तो यह भी आपको याद रखना है it's in Tamil नाडू, कोयमबटूर is in Tamil नाडू तो इसको याद रख सकते हैं कोयमबटूर फॉर्दा, यहाँ पे IUCN के अंतरगत यह चीज़ हो रही थी और स्किंग की वराइटी है, एशियन ग्रसाइल स्किंग, बोलते हैं इसको एशियन ग्रसाइल स्किंग, सब्डो लिूसप्स नील गिरेंसेज, याद रखेगा सब्डो लिूसप्स नील गिरेंसेज, और अभी IUCN इसको वलनरेबल कंडिशन में है, अब Mucormycosis जो है एक aggressive invasive fungal infection याद रखेगा, Mucormycosis एक aggressive invasive fungal infection है, and it is caused by a group of molds called Mucormycetes, याद देखो लिखा हुआ है molds की variety से होता है, यह Mucormycetes बोलते हैं इसको, and याद रखेगा, this is an invasive aggressive fungal infection है, fungal infection है, and it affects the brain, ear, nose, throat and mouth, it affects these parts of the body, it is not contagious, it can cause a lot of damage internally, and can be fatal if not detected early, तो यह contagious तो नहीं होता, लेकिन यह damage बहुत create करता है, internally, और fatal भी हो सकता है, अगर आपकी बोडी में इसको detect नहीं किया जल्दी से जल्दी, थिका ना, it is an old disease, Mucormycosis is a very old disease, and these are the things which you need to remember regarding these, अभी recently वैसे तो यह बहुत कम फैलती है, 0.14 cases होते हैं, per 1000 अगर हम देखें, per 10,000 population अगर हम देखें, लेकिन अभी जो है, काफी जादा यह फैल रही है, 2000 से जादा cases, per 1000 0.14 होता है, लेकिन अभी जो है, महरास्ता में 2000 से जादा cases बोल रहे हैं, and यह क्यों बोल रहे हैं, because of the misuse of the covid-19 drugs, because of the excessive use of the steroids, because of taking prescription drugs without any prescription, these are the reasons why mucor mycosis has grown up nowadays, तो जो भी आप लोग करें, बिल्कुल दवाईयां जो है, वो दॉक्टर के prescription के हिजाब सही लें, अपने से दॉक्टर ना बनें, और अपने से कोई भी ऐसी drugs ना लें, जो क covid-19 aid, तो यहां पर बता जा रहा है कि क्यों foreign 19, foreign aid हम नहीं ले पा रहे है, because in the covid-19 times, तो जो reason मैं कितने दिनों से बोल रहा हूं, वही reason यहां पर भी है, first is the FCR, FCR पता है आपको foreign contribution regulations act 2010 का act है, जो की home ministry दोरा चलित है, और home ministry इसके अंदर का बोला है कि जो NGOs, foreign health, अगर आपको इंडिया, तो डेली के एक ब्रांच चे अंदर की, वहां पर आपको account खुलवाना पड़ेगा, अब ऐसी केवल 16% NGOs हैं, जिनका account opened है वहां पर, और बांकी कि 84% NGOs का नहीं opened, तो ऐसे में यह, जो 84% NGOs हैं, किस तरीके से यह foreign help ले पाएंगे, they will not be able to take the foreign help, दूसरी चीज जो इ of the supreme court, all these things have happened, but they have not reduced the GST and other formalities, तो यह कुछ formalities है, जिनके कारण से की, जो foreign aid है, वो मिलने में काफी time लग रहा है, the delay is being caused because of all these things, so I hope you got clarity regarding these basic points, and you should remember these points, याद रखेगा इनको, that is it for the day friends, I hope you liked our video, please do like, share and subscribe, keep loving us, keep sharing us, thank you and have a nice day.